Hello friends, welcome back. दोस्तों, किसी ने भी नहीं सोचा था कि bhojpuri actress monalisa Bigg Boss के घर में इतना लंबा रह जाएंगी। यहाँ तक कि उनके बॉयफ्रेंड यानी कि vikrant singh rajput, जो कि अब उनके हस्बैंड बन चुके हैं, ने भी बहुत पहले कह दिया था कि monalisa दो हफ्ते के अंदर अंदर वापस आ जाएंगी। लेकिन monalisa ने सबके मुंह बंद कर दिए और वो इस शो में बहुत आगे तक टिकी रहीं। चाहे वो फिनाले तक नहीं रुक पाई, लेकिन तब भी फिनाले से सिर्फ एक हफ्ता पहले ही वो बाहर आई। मोना जब बिग बॉस के घर में आई थी तब वो सिंगल थी दोस्तों, लेकिन बिग बॉस के घर से वो एक मैरिड वुमेन बन के निकली हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सबको पता ही है कि बिग बॉस के घर में monalisa और उनके बॉयफ्रेंड विक्रांत की शादी हुई थी, जिसका पूरा अरेंजमेंट बिग बॉस ने खुद करवाया था। बाहर आने के बाद जब monalisa से पूछा गया कि जिस हफ्ते में उनकी शादी हुई उसी हफ्ते वो इविक्ट हो गई, तो ऐसे में वो क्या सोचती हैं? monalisa ने बहुत ही ईमानदारी से जवाब दिया कि उनको लग रहा था कि वो शादी के तुरंत बाद ही बाहर आ जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और उनको बिग बॉस के घर में तीन और दिन रहना पड़ा। लेकिन वो खुश हैं क्योंकि वो घर से बाहर आना ही चाहती थी, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम वो घर में अपसेट रहती थी। जब उनसे पूछा गया कि क्या वो खुश हैं कि नेशनल टीवी पर सबके सामने उनकी शादी हुई, तो इस पर monalisa ने कहा कि विक्रांत और वो इस शादी से बहुत खुश हैं। वो कोलकाता की हैं और विक्रांत यूपी के, और दोनों भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं। इसलिए वो सोच रहे थे कि वो शादी के बाद रिसेप्शन कहाँ करेंगे, लेकिन बिग बॉस ने उनकी ये मुश्किल आसान कर दी और उन्होंने उनकी शादी बिग बॉस में करवा दी। उनसे ये भी पूछा गया कि बिग बॉस के घर में ये दूसरी शादी थी, पहली शादी सारा खान और अली मर्चेंट की हुई थी, जो कि ज़्यादा दिन नहीं चल पाई थी। इस पर monalisa ने कहा कि वो और विक्रांत बहुत सालों से साथ में रह रहे हैं, हस्बैंड और वाइफ की तरह, सिर्फ एक सोशल स्टैंप लगना बाकी था। तो इससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो हमेशा दोनों साथ में ही रहेंगे। जब monalisa को मनु और उनकी फ्रेंडशिप के बारे में पूछा गया तो वो बोली कि उन्हें बुरा लगता है सुनकर जब लोग उनके और मनु को लेकर बातें करते हैं। उन्होंने कहा कि जब आप एक घर में चौबीस घंटे साथ रह रहे हैं तो किसी न किसी से बात करना ज़रूरी है, और ऐसे में आप किसी के कुछ क्लोज आ जाते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि आपके और उनके बीच में कुछ और चल रहा है। उन्होंने बताया कि वो एक फन लविंग गर्ल हैं और मनु भी इसी नेचर के हैं, तो मस्ती मजाक नहीं करेंगे तो कैसे रहेंगे जिंदा। monalisa ने यह भी बताया कि उन्होंने और मनु ने शुरू में ही ये बात खोल ली थी कि उनकी भी बाहर एक गर्लफ्रेंड है, और monalisa ने भी बता दिया था कि उनके भी बाहर मंगेतर है।
monalisa से पूछा गया कि मनु के बाहर आने के बाद भी क्या वो दोनों की फ्रेंडशिप ऐसी ही रहेगी, तो इस पर monalisa बोली, हो सकता है मनु भी बाहर आने के बाद बिजी हो जाए, जिस तरह से मैं अपनी पेंडिंग फिल्म्स की शूटिंग कंप्लीट कर रही हूँ। जिस तरह से हम बिग बॉस के घर में 24 घंटे रहते थे तो इसलिए हमारी बातचीत बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, तो ये ज़रूरी नहीं है कि घर के बाहर आने पर भी वो बातचीत ऐसी ही रहे। monalisa ने ये भी बताया कि उनके पास अभी बहुत सारा काम है बाहर, उनकी बहुत सी फिल्म्स पेंडिंग पड़ी हैं जिन्हें उन्हें कंप्लीट करना है और कुछ नई फिल्म्स के ऑफर्स भी उनके पास हैं, इसलिए वो शादी के बाद तुरंत अपने काम में लग जाएंगी। दोस्तों फिलहाल अब तक के लिए इतना ही। जल्द ही लौटेंगे बिग बॉस के घर की कुछ नई खबरों के साथ। Till then, goodbye and don't forget to subscribe, like and share this video.